कथक शब्द कथाकार शब्द से उत्पन्न हुआ है इस स्मृति के मात्यम से कथाकार अपनी कहानिया सुनाते थे वे जगे जगे जाकर बड़े ही मनमोहग तरीके से अपनी कला का प्रदर्शन करते थे उनकी कथाएं पौराणिक गाथाओं एवं देवी देवताओं पर आधारित होते थे कथक की प्रस्तुती गान लीला श्री कृष्ण की स्तुती है जिनके स्मरण मात्र से ही जिवन का उथार सुनिश्चित है नंदलाला की सुन्दर्था एवं उनका मैमा मंदल स्वरूप सभी को दुख दर्द से दूर कर एक स्वरूप सभी को जीवन जीने की दिखाता है तो आई ये प्रस्तुत है भाव भागिमा पौर्ण कथन नित कर दिखाता है कर दो नहींद है। कर दो कर दो कर दो हजे बलेका मन्डirm एक कर दो कर दो रेल जनाम सदेवनंद नंदनम सुपिछ गुच्छ मतकम सुनाद वेनु थर्स्तकम सुपिछ गुच्छ मतकम सुनाद वेनु थर्स्तकम अनंद रंद साधरम नमामे कृष्ण नादरम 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 सरषा neighborhood सरषा छर्ठा कर्वा सरषा छर्ठा कर्वा बोला वत्धा परका किष्टा क्रिशिवा आए क्रिशिवा क्रिशिवे करार बंद भूधरम स्मिताह लोक सुन्दरा महें ब्रमान दारनम नमामे कृष्न वारनम नमामे कृष्न वारनम नमामे कृष्न वारनम टार्नम ार्नम झाल